नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent Investor के इस नए वीडियो में। दोस्तों, अब तक आपने ये न्यूज़ जान ही ली होगी कि सीबीआई ने भारत के इतिहास का सबसे बड़ा BANKING FRAUD हमारे सामने ला करके रखा है। सीबीआई ने बुक किया है। ABG shipyard एक कंपनी है जिसने 22,842 करोड़ रुपए का हेरफेर किया है बैंकों से पैसा लेकर के, और यहाँ पर कई सारे बैंक्स सामने आए हैं जिन्होंने इस कंपनी को पैसा दिया और इस कंपनी ने उस पैसे का दुरुपयोग किया। कुछ बैंकों के नाम हम जानेंगे, और अगर 28 बैंक हैं दोस्त ना, तो 28 बैंकों में आप ये समझ लीजिए कि जो भी बैंक के शेयर आप लेकर बैठे होगे वो इसमें ज़रूर पार्टिसिपेट कर रहा होगा। मतलब कि इस 22,000 करोड़ में से कुछ ना कुछ पैसा आपका बैंक जरूर दे करके बैठा होगा, क्योंकि 28 बैंक मजाक नहीं होते हैं। इसमें हर बड़े बैंक होंगे, इवन मिडिल क्लास के बैंक होंगे, छोटे बैंक भी होंगे, सारे के सारे बैंक इसमें शामिल हैं। ठीक है, तो ना हम बचे हैं ना आप बचे हैं, कोई नहीं बचा। अब ये BIGGEST BANKING FRAUD हमारे सामने आया तो कई लोग हिल गए। इसके बारे में चर्चा जिस लेवल पे होनी चाहिए उस लेवल पे नहीं हो रही है, लेकिन मैं कुछ बातें आपसे जरूर कहना चाहूँगा। सबसे पहले आपको बैंक निफ्टी का चार्ट दिखाऊंगा। ठीक है, ये न्यूज़ अभी ताज़ी ताज़ी है, कल की है। ठीक है, मैं आज कवर कर रहा हूँ संडे को। ठीक है, आज 13 फरवरी है, कल 14 फरवरी है और कल है बाजार को खुलना। कल बाजार किस तरीके से इस खबर पर रिएक्ट करेगी वो हम थोड़ा सा डिकोड करने की कोशिश करेंगे। अकॉर्डिंग टू बैंक निफ्टी का चार्ट, ठीक है, चीज़ें हमारे फेवर में थी दोस्त, कुछ भी बुरा नहीं था। बैंक निफ्टी अपने इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल के ऊपर जाकर के खड़ी थी। अब इस खबर के बाद किस तरीके का रिएक्शन होता है उसको जानने के लिए हमें कुछ बातें पहले देखनी पड़ेंगी कि ये जो 22,842 करोड़ रुपए हैं, क्या ये जीरो हो गए? नहीं, इनका दुरुपयोग हुआ है। फिर से कह रहा हूं, इनका दुरुपयोग हुआ है। अब वो दुरुपयोग किस एंगल से होता है मैं आपको समझाता हूं। लेट से कि हम बैंक के पास गए, हमने कहा कि मुझे आप 1000 रुपये दे दो। बैंक ने बोला क्या करोगे? मैंने कहा कि मैं अपना एक एबीसी बिजनेस करता हूं जहां पर मैं लेट से कि समोसे बेचता हूं। ठीक है, समोसे आप सब जानते हो, मैं समोसे बेचूंगा, मुझे अपने बिजनेस को थोड़ा सा एक्सपैंड करना है तो मैं आपसे 1000 रुपये ले रहा हूं, अभी मेरे पास 500 है, तो मेरी जो वर्किंग कैपिटल है वो 1500 हो जाएगी। मैं इस 1500 को यूज़ करके समोसे बेचूंगा, प्रॉफिट आएगा, मैं उसके बिहाफ पे हाँ, ये लोन ले रहा हूँ और क्योंकि प्रॉफिट आएगा इसलिए मैं आपको रिपेमेंट आसानी से कर सकता हूँ, विथ ब्याज कर सकता हूँ। ये एक तरीके का मतलब नॉर्मल लोन प्रोसीजर होता है। इसमें कई सारे स्टेप्स होते हैं, कई सारी चीज़ें होती हैं, ये तो आप जानते हो। अब 1000 रुपए ले तो लिए मैंने समोसे का बिजनेस एक्सपैंड करने के लिए, लेकिन मेरे मन में थोड़ी सी खोट थी। मैंने बैंक से, बैंक को जो कहानी बताई, ठीक है, बैंक को जो हमने ड्राफ्ट, ड्राफ्ट दिया, बैंक को जो हमने अपने तरीके समझाए, उससे बैंक एग्री होकर के हमको पैसे तो दे दिया, लेकिन उसके बाद क्या हुआ, हमने उस 1000 रुपये का दुरुपयोग कर लिया कहीं और। लेट्स से कि हमने ज़मीन खरीद ली, कोई नया बिजनेस चालू कर दिया, कोई ऐसा बिजनेस चालू किया जिसके लिए बैंक लोन नहीं अप्रूव करता, ठीक है, अपने फैमिली वाली चीज़ों में लगा दिया, ठीक। कहीं ना कहीं हमने उस पैसे का उपयोग अलग एंगल से कर लिया, जहाँ करना था वहाँ नहीं किया, ठीक। अब क्योंकि सीबीआई के हाथ में है केस, तो आप इतना समझ लो कि ये जो 22,842 करोड़ हैं इनमें से कुछ तो चला जाएगा, ठीक। अब आप एक एंगल से इसको एनपीए मान सकते हो, दूसरे एंगल से आप ये भी जान सकते हो कि पैसा जीरो नहीं हुआ है, बिल्कुल ये फ्रॉड केस है और जीरो होने का अलग एंगल होता है, यहाँ पर दुरुपयोग हुआ है, उस दुरुपयोग को सीबीआई किस तरीके से लेती है, बैंक्स किस तरीके से उसको डील करते हैं, एआरसीज को सामने आना पड़ेगा या नहीं। एआरसीज होती हैं एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनियां कि अगर आ, आपका कोई आ, दिया हुआ पैसा एनपीए हो गया तो उसको आप सामने वाले बंदे से कैसे रिकवर करवा सकते हो, इसमें बैंक्स महारत हासिल रखते हैं एआरसीज की मदद से, ठीक है। चलिए अभी बैंकों के नाम जान लेते हैं जहां पर बड़े फ्रॉड, मतलब बड़े लेवल का फ्रॉड, इस मतलब ये जो पैसा है किसका पैसा इसमें ज़्यादा लेवल पे फ्रॉड में फंसा हुआ है, ठीक है। एक एक बैंक जानेंगे, एक एक नहीं बड़े बड़े जान लेते हैं तो ज़्यादा बेटर है। एक्चुअली एक एक बैंक की डिटेल्स अभी अवेलेबल नहीं हो पाई है मेरे लिए, होगी तो मैं टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा, लेकिन कुछ बड़े बैंकों का जो डेटा है वो हमारे सामने है। देखिए सात हज़ार नवासी करोड़ का जो पैसा है ये आईसीआईसीआई बैंक का फंसा हुआ है इसमें, ठीक है। स्टेट बैंक का पैसा है 2925 करोड़, ठीक है। 3634 करोड़ रुपए हैं आईडीबीआई बैंक के, 1614 करोड़ रुपए हैं बैंक ऑफ बड़ौदा के, 1244 करोड़ रुपए हैं पंजाब नेशनल बैंक के। चलो यार यहाँ छोटे में काम इनका निपट गया, नहीं तो पीएनबी मतलब घोटाला ही सामने आता था। चलिए जाने दीजिए। 1228 करोड़ हैं इंडियन ओवरसीज बैंक के, और ये जो फंड्स हैं were used for purposes other than for which they were released by banks, the CBI said. अब सीबीआई यहाँ पर क्या करेगी और सबसे पहले तो इस कंपनी के साथ क्या होगा ये हम थोड़ा सा जानने की कोशिश कर लेते हैं। तो जो बैंक्स हैं ये सीबीआई के पास पहुंचे हैं क्योंकि बड़े लेवल का पैसा है, इसलिए डायरेक्टली सीबीआई को यहाँ पर इन्वॉल्व किया गया है। तो भाई साहब अभी ये कंपनी जो बिजनेस कर रही है उस पर डायरेक्टली रोक तो नहीं लगाई जा सकती, लेकिन क्योंकि कंपनी किसी के बिहाफ पे, मतलब कि लेट्स से कि मैं कंपनी का मालिक हूँ, मैं बैंक में लोन लेने गया तो मेरे ऊपर बहुत भयंकर वाला मुकदमा दर्ज होने वाला है, ठीक, क्योंकि मैंने किया है फ्रॉड और भयंकर वाला फ्रॉड है, बड़े लेवल का फ्रॉड है। अब यहाँ पर आप दो एंगल से समझिए, जब कोई पीएसयू बैंक होता है, जब कोई प्राइवेट सेक्टर का बैंक होता है, उनकी डीलिंग अलग-अलग होती है। अब इसमें हो सकता है आप में से कुछ लोग एग्री ना करें, लेकिन पीएसयू बैंक में जो पासिंग ऑफ लोन है, यानी कि लोन की जो सैंक्शनिंग होती है, लोन सैंक्शन किया जाता है कि कोई बंदा आया और उसने लोन मांगा तो आसानी से हो जाता है अगर आपकी पहुंच है, ठीक है, जान पहचान है, समझ रहे हैं ना। अब मैं बोल रहा हूँ कि कुछ लोग इससे डिसएग्री करेंगे, लेकिन ये होता है, मैंने मतलब फील किया है ऐसा कि क्योंकि वहाँ रेट ऑफ इंटरेस्ट कम होता है, जान पहचान होनी चाहिए, ये होना चाहिए, वो होना चाहिए, आपको थोड़ा बहुत खिलाना भी आना चाहिए। मैं कह रहा हूँ कुछ लोग डिसएग्री करेंगे, लेकिन ठीक है, करिए डिसएग्री, यही लोकतंत्र है और ये होना चाहिए। लेकिन प्राइवेट सेक्टर में क्या होता है, थोड़े बहुत केसेस में रेट थोड़े से ज़्यादा होते हैं और वहाँ पर आ, मतलब लेवल प्लेइंग फील्ड होती है, वहाँ पर भी ये सब चीज़ें चलती होंगी, मुझे इतना तो कंफर्म पता है, लेकिन उस लेवल पे नहीं चलती जिस लेवल पे पीएसयू में चलती हैं, ठीक है। क्योंकि पीएसयू में आपको अपनी जॉब का खतरा थोड़ा सा कम होता है, इसलिए आप ये सब वाले रिस्क ले सकते हो। तो इसीलिए देखिए, जब पीएसयू बैंक की बात आएगी और वहाँ कोई फ्रॉड सामने आएगा तो हम सब थोड़े से ज़्यादा ही दब जाते हैं। और जब प्राइवेट सेक्टर में कोई फ्रॉड सामने आता है, ठीक है, वहाँ जब फ्रॉड आता है, येस बैंक जैसा हो जाता है, तब तो कुछ बचाए नहीं बचता है, एसबीआई को ही आकर के बचाना पड़ता है। लेकिन एक अलग एंगल से अगर हम देखें तो जब प्राइवेट सेक्टर में कोई फ्रॉड होता है, हमें ये पता होता है बैंक्स उसको अच्छे से टैकल कर सकते हैं, बैंक्स उसको अच्छे से टैकल इवन करते भी हैं, ठीक है। आईसीआईसीआई बैंक हो गया, एक्सिस हो गया, कोटक हो गया, ठीक है, अपना एचडीएफसी बैंक हो गया, ये सब कमाल की एनपीए हैंडलिंग करते हैं, खासकर एचडीएफसी और कोटक। आपको पता है कि ये सब किस तरीके की एनपीए हैंडलिंग करते हैं। और यहाँ पर मैनेजमेंट अच्छे से अपने कर्मचारियों को समझा करके भी रखता है कि लोन आप जो भी पास कर रहे हो अच्छे से उसको क्रॉस चेक करो, चीज़ों को समझो, और समय समय पर, जैसे कि जब भी आप में से कोई लोग लोन लिए होंगे, लेट्स से कि आपने कोई बिजनेस लोन लिया है, तो आपके पास बैंक का अधिकारी तीन महीने छः महीने में आकर के आपके बिजनेस का हाल चाल जानता है, पूछता है, इवन फ़ोन करके पूछता है क्या चल रहा है, आपकी जो पूरी मतलब क्या क्रेडिट आया, क्या डेबिट गया, ये सब भी चीज़ें, मतलब बैलेंस शीट जिसको कहते हैं, वो सब भी बैंक्स चेक करते हैं कि आप कर क्या रहे हो। और क्योंकि इतना बड़ा फ्रॉड सामने आया है तो यहाँ पर बड़े लेवल का पैसा खिलाया गया होगा, अकॉर्डिंग टू मी। मैं सिर्फ अपनी बात बोल रहा हूँ, एक आम नागरिक के नाते ये बात बोल रहा हूँ, कुछ किसी को भड़काने के लिए नहीं बोल रहा हूँ। और सच में ये होता है, मैंने ऐसा फेस किया है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ, ठीक। तो कई लोग इसमें इन्वॉल्व भी होंगे, वो जाने दीजिए। अब मैं फाइनली एक नटसेल में आपको कुछ बात बताता हूँ। अट्ठाईस हज़ार करोड़ का फ्रॉड हुआ, पूरा पैसा तो नहीं, लेकिन बहुत सारा पैसा इसमें से रिकवर होने वाला है। तो आप इस फ्रॉड को एक एंगल से सबसे बड़ा BANKING FRAUD देख सकते हो, लेकिन दूसरे एंगल से मैं आपको कह रहा हूँ बहुत ज़्यादा पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है। अब जिन स्टॉक्स का हमने नाम लिया, लेट्स से कि आईसीआईसीआई बैंक, आप देखिए कितने बढ़िया लेवल पे जाकर के ये स्टॉक ऊपर के लेवल पे जाकर ट्रेड कर रहा था। इवन मैंने भी इसको नीचे के लेवल पे खरीदा था। अब क्या कहें, आईसीआईसीआई बैंक खतरा मेरे ऊपर भी आया ना, क्योंकि मेरा अच्छा खासा प्रॉफिट चल रहा है और सब खत्म हो जाएगा। अगर ये स्टॉक क्रैश कर जाता है चार पाँच परसेंट, तो जो मैं सात आठ परसेंट के प्रॉफिट में हूँ गया ना सब, तो क्या मतलब मैं एक महीने से डेढ़ महीने से शेयर होल्ड करके रखा हूँ और कोई ऐसी न्यूज़ आ गई। इसको मार्केट का इनहेरेंट रिस्क बोलते हैं और ये सब हमको लेकर के चलना होता है, कुछ इसमें हम कर नहीं सकते। चाहे स्टेट बैंक हो गया, बैंक ऑफ बड़ौदा हो गया, आईडीबीआई बैंक हो गया, ढेर सारे बैंक्स आएंगे, किसी का पाँच सौ करोड़ का फ्रॉड मतलब लगा होगा, किसी का हज़ार, रिकवरी होगी, अलग तरीके से होगी। सीबीआई किस तरीके से आगे चीज़ों को मतलब लेती है और किस तरीके से बैंक्स का स्टेटमेंट आता है कि उन्होंने इनकी मतलब जी जो है प्रोविजनिंग वगैरह की थी या नहीं, किस तरीके से, मतलब ये धीरे धीरे करके हमारे सामने चीज़ें आएंगी।
एक छोटे टर्म्स में मैं आपको बता रहा था कि दिख तो रहा है कि ये बड़ा BANKING FRAUD है, सबसे बड़ा BANKING FRAUD है, लेकिन रियलिटी जो है वो थोड़ी सी सुखदाई है, क्योंकि सब कुछ सारा पैसा जीरो नहीं हो गया है और ये एक अच्छी बात है। जैसे बहुत सारे केसेस में क्या होता है कि पैसा कहाँ गया कुछ हवा ही नहीं लगती है, लेकिन यहाँ पर according to CBI, according to PTI के हवाले से जो रिपोर्ट आई है वहाँ से मैं आपको ये डिकोड करके बता रहा हूँ कि चीज़ें देखिए अगेंस्ट तो चली गई हैं बैंकों के, और इवन जब ऐसी कोई न्यूज़ आती है तो विपक्ष भी हावी हो जाएगा, लेकिन अगर आप इसमें पॉजिटिव चीज़ें ढूंढना चाहो तो ये है कि फ्रॉड तो है लेकिन इंटेंसिटी उसकी थोड़ी सी कम है। एक अलग एंगल से अगर समझाना चाहूँ कि बैंक लेट्स से कि एक चोर है, ठीक है, ये मेरी एक करोड़ रुपए की मेरे पर्स में मान लीजिए कि एक करोड़ रुपए था, ये इसको चुरा कर भागा और रास्ते में पाँच सौ पाँच सौ रुपये गिरते जा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ये चोर पकड़ा जाएगा क्योंकि इसके पीछे पुलिस लग गई है और पुलिस कितनी ताकतवर है ये तो आप जानते हो, उसको पकड़ लेगी अगर घूस ना खा ले पुलिस, खैर मजाक की बात। अब पुलिस उसको पकड़ लेगी। देखो मेरी बात कोई दिल पे मत लिया करो यार, चीज़ों को एक अलग एंगल से देखने की कोशिश किया करो। जो समाज में बुराइयां हैं हमें उस पर बोलना चाहिए, और जो भी लोग ईमानदारी से काम करते हैं किसी भी पीएसयू में, किसी भी प्राइवेट सेक्टर में, कोई पुलिस वाला, कोई कोई भी, मैं उसको बहुत सम्मान देता हूं और सच में मैं आपको बता रहा हूं आपको भी देना चाहिए। उसके सामने नतमस्तक हुआ करो कि उसके पास ये मतलब ऑप्शन है कि वो बिगड़ जाए, वो गलत काम कर जाए, वो घूस ले जाए, लेकिन वो नहीं लेता, तो उसका सम्मान जरूर होना चाहिए। लेकिन जो करते हैं उनके खिलाफ मैं बोलता आया हूँ, बोलता रहूँगा, ठीक है। तो उस चीज़ को जैसे कुछ लोग बुरा मान जाते हैं, सर मैं पुलिस वाला हूँ, घूस नहीं लेता, आप ये बोले मुझे बुरा लगा, तो मेरी इंटेंशन आपको हर्ट करने की नहीं होती। मैं एक समाज की बुराई को आपके सामने रखता हूँ, उसको आप अपने एंगल से डिकोड करके लिया कीजिए और दिल पे मेरी बात मत लिया कीजिए, आसानी से प्यार से सुना कीजिए। जो चीज़ें समझ में आए उनको आप आगे लेकर के जाया करो, जो ना समझ में आए उन्हें इग्नोर कर दो या अगली वीडियो देख करके समझने की कोशिश करो, ठीक है। अब कहीं ना कहीं चोर पकड़ा जाएगा, कुछ हज़ार कुछ लाख का नुकसान हो सकता है, लेकिन पूरा का पूरा एक करोड़ हमारा नहीं गायब होगा। बस इसी लेवल पे मैं बता बता रहा हूँ कि BANKING FRAUD तो बड़ा है, लेकिन चीज़ें अंडर कंट्रोल हैं अकॉर्डिंग टू मी। आगे जो भी होगा मैं आपको डिकोड करके बताता रहूँ। बाकी आप क्या सोचते हो जरा बताना, और अगर किसी के पास पूरा का पूरा बैंकिंग डेटा हो, मतलब किस बैंक का कितना है, तो वो बता देना। बाकी मैं कोशिश करूँगा टेलीग्राम पर आपको अपडेट करके दे दूँ। टेलीग्राम से जुड़ने के लिए Innocent Investor Search कर लीजिए, टेलीग्राम पे आपको ये डेटा मैं प्रोवाइड करने की पूरी कोशिश करूंगा। अभी विदा ले, विदा ले रहा हूँ। स्विंग ट्रेडिंग स्टॉक्स जिनमें आप अगले हफ्ते ट्रेड कर सकते हो उसकी वीडियो अपलोडेड है चैनल पर, जरूर जाकर के देख लेना। अभी के लिए इतना ही, जल्दी मिलेंगे। वीडियो देखने के लिए आपका आभार, नमस्कार।